नमस्कार दोस्तों, प्रवीण का आपको प्यार भरा नमस्कार। इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। हम हमेशा नई दिलचस्प कहानियां लेकर आते हैं। अब सुनिए आगे की कहानी, दूसरे फकीर की कहानी। अभी पहले फकीर की अद्भुत आप बीती सुनकर पैदा होने वाले हैरत से लोग उभरे नहीं थे कि जुबैदा ने दूसरे फकीर से कहा कि तुम बताओ कि तुम कौन हो और कहां से आए हो। उसने कहा कि आपकी आज्ञानुसार मैं आपको बताऊंगा कि मैं कौन हूं, कहां से आया हूं और मेरी आंख कैसे फूटी। मैं एक बड़े राजा का पुत्र था। बाल्यकाल ही से मेरी विद्यार्जन में गहरी रुचि थी, इसलिए मेरे पिता ने दूर दूर से प्रख्यात शिक्षक बुलाकर मेरी शिक्षा के लिए रखे। थोड़े ही समय में मैंने न केवल लिखना पढ़ना सीख लिया, बल्कि कुरान शरीफ भी कंठस्थ कर लिया। इसके अतिरिक्त नबी के कथनों यानी हदीसों और धर्म और दर्शन शास्त्र की शिक्षा भी प्राप्त कर ली। इसके अतिरिक्त तरह तरह के कला कौशल भी सीख लिए और इतिहास, पहेली और बहलाव वार्ता में भी पारंगत हो गया। मैंने काव्य शास्त्र और गणित में भी अच्छा अभ्यास कर लिया, जैसा एक शहजादा होने के नाते मुझसे उम्मीद की जाती थी। इन सबके साथ ही मैंने सुलेखन में भी दक्षता प्राप्त कर ली और अरबी लिपि की सातों लेखन पद्धतियों का मुझे ऐसा अभ्यास हो गया कि मेरे जैसा सुलेखक दूर दूर तक नहीं पाया जाता था। इतने गुणों और कौशलों को प्राप्त करने पर भी मैं अपने दुर्भाग्य के लेख को न मिटा सका और इस दुर्वस्था में पहुंच गया जो तुम लोग देख रही हो। हुआ यह कि मेरे विद्यार्जन और कला कौशल में पारंगत होने की ख्याति जब दूर दूर पहुंची तो हिंदुस्तान के बादशाह ने मुझे देखने की इच्छा प्रकट की। उसने मुझे भेंट करने के लिए एक दूत के हाथ बहुत सी बेशकीमती चीजें भेजी और संदेशा भिजवाया कि मैं जाकर उससे मिलूं। मेरे पिता इस बात से बड़े खुश हुए क्योंकि एक तो एक महान सम्राट से उनके संबंध बन रहे थे, फिर शहजादा होने के नाते मुझे देश देश की जानकारी और राजाओं महाराजाओं से मेलजोल बढ़ाना ही चाहिए था। इसलिए मैं अपने पिता की आज्ञानुसार थोड़ी सी यात्रा की सामग्री और कुछ चुने हुए सेवक लेकर हिंदुस्तान की ओर रवाना हुआ, क्योंकि बड़ी सेना ले आने की न तो जरूरीता ही थी, न यह बात उचित ही होती। कुछ दिन तक चलने के बाद हम लोगों को पचास के लगभग घुड़सवार डाकुओं ने घेर लिया और सबसे पहले वे दस घोड़े पकड़ लिए, जिन पर मेरे पिता की ओर से हिंदुस्तान के बादशाह को भेंट में दी जाने वाली बेशकीमती चीजें लदी थीं। मेरे सेवकों ने कुछ देर तक डाकुओं का सामना किया, लेकिन हार गए। मैंने यह सोचकर कि डाकुओं पर रोप पड़ेगा, उनसे कहा कि मैं हिंदुस्तान के बादशाह का दूत हूं।
उसने घृणापूर्वक कहा, हमें हिंदुस्तान के बादशाह की क्या परवाह है? हम न तो उसके शासित देश में रहते हैं, न उसके नौकर हैं। फिर उन डाकुओं ने हम लोगों पर आक्रमण किया। हम भी कुछ देर तक लड़े, लेकिन उनका क्या सामना करते। मेरे कई साथी मारे गए और मैं भी घायल हो गया और मेरा घोड़ा भी। नितांत मैं जान बचाकर अपने घोड़े पर भाग निकला और डाकुओं की पहुंच से दूर हो गया। कुछ दूर तक दौड़ने के बाद मेरा घोड़ा भी थकन और घावों के कारण गिरकर मर गया। मैंने भगवान को धन्यवाद दिया कि माल असबाब जाता रहा, लेकिन जान तो बच गई। लेकिन मैं नितांत अकेला और द्रव्यहीन था। यह डर भी था कि कहीं डाकुओं ने देख लिया तो बगैर जान से मारे न रहेंगे। इसलिए किसी तरह कपड़ों की पट्टी फाड़कर अपने घाव बांधे और एक ओर को चल दिया। शाम को एक पहाड़ की गुफा के पास पहुंचा और रात उसी गुफा में बिताई। सुबह को उठा, जंगली फल खाकर भूख मिटाई और चल पड़ा। कई दिन तक इसी तरह भटकता रहा। फिर एक बड़े शहर में पहुंच गया जो बड़ा सुशोभित लग रहा था। वहां एक नदी भी बहती थी, जिससे वह प्रदेश हरा भरा और धन धान्य से पूर्ण था। मैं नंगे और बिवाइयों से फटे पांव, बड़े बालों और दाढ़ी तथा गंदे फटे वस्त्रों के साथ उस शहर में गया कि मालूम करूं यह कौन सा देश है और यहां से मेरा देश कितना दूर है। यह सोचकर मैं एक आदमी के पास, जो सरकारी लिपिक था और शहर में आने जाने वालों का हिसाब रखता था, गया। उसने मेरा वृत्तांत पूछा और मैंने सब कुछ जो मुझ पर बीता था उसे बताया। उसने धैर्यपूर्वक मेरी बातें सुनी, लेकिन फिर उसने जो कुछ कहा उससे मेरे दिल में शांति आने की जगह भय भर गया। उसने कहा कि तुमने मुझे अपना पूरा हाल बता दिया है, सो तो ठीक है, लेकिन यहां के किसी और व्यक्ति को कुछ न बताना, क्योंकि यहां का बादशाह तुम्हारे पिता का दुश्मन है और उसे तुम्हारा पता चला तो तुम्हारे साथ बुरी बीतेगी। मैंने उस बूढ़े लिपिक को बहुत धन्यवाद दिया कि उसने मुझ पर दया दिखाई और मुझे खतरे से चेतावनी दे दी। मैंने उससे वादा किया, अब मैं यहां के किसी आदमी को अपनी सच्ची कहानी नहीं बताऊंगा। वह लिपिक यह सुनकर खुश हुआ। मेरा भूख से बुरा हाल हो रहा था, इसलिए उसने अपने घर से खाना लाकर मुझे खिलाया और वहीं एक कोने में लेटकर थकावट दूर करने को कहा। मैंने ऐसा ही किया। जब मेरे शरीर में शक्ति और स्फूर्ति आ गई तो मैं फिर उसके पास गया। उसने पूछा कि तुम्हें कोई हुनर ऐसा आता है जिससे तुम अपनी जीविका चला सको। मैंने साहित्य, काव्य, कला, व्याकरण, सुलेखन आदि की निपुणता की बात कही तो उसने कहा, यह सब यहां बेकार है, यहां विद्या की कोई पूछ नहीं, तुम्हें इस विद्या से एक पैसा भी यहां नहीं मिलेगा। उसने कहा कि तुम शरीर से तगड़े हो, तुम्हें चाहिए कि एक जांघिया पहनकर जंगल में चले जाओ और लकड़ियां काटकर शहर में लाकर बेचा करो। उससे तुम्हें इतनी आय तो हो ही जाएगी कि किसी का आश्रय लिए बगैर अपना खर्च चला लो। कुछ दिन इसी प्रकार दुख उठाकर मेहनत करके समय बिताओ। उम्मीद है कि इसके बाद भगवान तुम पर कृपा करेगा और तुम फिर सुख समृद्धि प्राप्त करोगे।
मैं तुम्हारी इतनी सहायता कर दूंगा कि तुम्हें एक कुल्हाड़ी और एक रस्सी दे दूं। मरता क्या न करता। हालांकि यह काम मेरे योग्य किसी प्रकार नहीं था, फिर भी मैंने यह करना स्वीकार कर लिया, क्योंकि कोई और रास्ता नहीं था। दूसरे दिन लिपिक ने मुझे एक जांघिया, एक कुल्हाड़ी और एक रस्सा लाकर दे दिया और मेरा परिचय थोड़े से लकड़हारों से करा दिया और कहा कि इस आदमी को भी लकड़ी काटने के लिए साथ ले जाया करो। मैं लकड़हारों के साथ जंगल में जाता और लकड़ियां काटकर उनका गट्ठा बनाकर शहर में ला बेचने लगा। मुझे एक गट्ठे का मूल्य एक स्वर्ण मुद्रा मिलती थी। हालांकि जंगल उस शहर से दूर था, तथापि शहर निवासी बड़े आलसी थे और श्रम करने के अभ्यस्त न थे, इसलिए लकड़ी शहर में बहुत महंगी मिलती थी। कुछ ही दिनों में मेरे पास काफी स्वर्ण मुद्राएं हो गईं, जिनमें से कुछ अपने उपकारी लिपिक को मैंने दे दी। इसी प्रकार मेरा एक साल व्यतीत हो गया। एक दिन लकड़ी काटते काटते अपने साधारण स्थान से आगे बढ़ गया। आगे का जंगल मुझे और अच्छा लगा। मैंने एक वृक्ष काटा। जब उसकी डालें और तना काट चुका तो मैंने उसकी जड़ भी काटकर ले जानी चाहिए। कुल्हाड़ी चलाते चलाते मुझे एक लोहे का कड़ा दिखाई दिया और मिट्टी हटाई तो देखा कि कड़ा लोहे के दरवाजे में लगा है। मैंने जोर लगाकर उसे ऊपर उठाया तो नीचे जाती हुई सीढ़ियां दिखाई दीं। मैं रस्सा और कुल्हाड़ी सहित नीचे उतर गया। नीचे एक बड़ा मकान था जिसमें ऐसा प्रकाश हो रहा था जैसे वह धरती के ऊपर बना हो। मैं आगे बढ़ता गया तो देखा कि सामने एक बारादरी है जिसके पाए संगे मूसा के बने हुए हैं और खंभे नीचे से ऊपर तक खालिस सोने के बने हैं। बारादरी में एक अत्यंत रूपवती औरत बैठी थी। मैंने उसे देखा तो ठगा सा रह गया। मैंने उसके निकट जाकर अभिवादन किया। औरत ने मुझसे पूछा, तुम कौन हो, इंसान या जिन्न? मैंने सिर उठाकर कहा, हे सुंदरी, मैं इंसान हूं, जिन्न नहीं हूं। वह औरत शोकयुक्त स्वर में बोली, तुम इंसान हो तो यहां मरने के लिए क्यों आए हो? मैं यहां पच्चीस वर्षों से रह रही हूं और इस काल में तुम्हारे सिवाय और कोई इंसान नहीं देख सकी हूं। उस औरत के अनुपम रूप के साथ ही उसके स्वर की मधुरता का मुंह पर ऐसा प्रभाव पड़ा कि कुछ देर तक मेरे मुंह से कोई बात नहीं निकली। कुछ देर में स्वस्थ होकर मैंने उस औरत से कहा, सुंदरी, मुझे तुम्हारा कुछ हाल नहीं मालूम, लेकिन तुम्हारे दर्शन मात्र से मुझे अतीव सुख मिला है और मैं अपना सारा दुख दर्द भूल गया हूं। मेरी अतीव इच्छा है कि तुम्हें यहां से छुड़ा दूं, क्योंकि यह स्पष्ट है कि तुम यहां सुखी नहीं हो। और मैंने अपना सारा जीवन वृत्त उस औरत के समक्ष वर्णन किया। मेरा पूरा हाल सुनने के बाद वह औरत ठंडी सांस भरकर बोली, शहजादे, तुम ठीक कहते हो, यह मकान जादू का है और यहां प्रचुर धन और समस्त सुविधाएं उपलब्ध हैं, फिर भी मुझे यहां रहना तनिक भी पसंद नहीं। तुमने आबनूस के द्वीपों के बादशाह अब्बू तैमुरस का नाम सुना होगा। मैं उसकी बेटी हूं।
मेरे पिता ने मेरा विवाह अपने भतीजे के साथ कर दिया। जब मैं शादी के बाद अपने पति के घर जाने लगी तो रास्ते में मुझे एक दुष्ट जिन्न ने उड़ा लिया। मैं भय के कारण लगभग तीन पहर तक अचेत रही। जब मुझे होश आया तो मैंने अपने को इस मकान में पाया। अब केवल उसी जिन्न के साथ मेरा उठना बैठना है। यह सारा धन और सुख सामग्री जो यहां दिखाई देती है, मुझे कुछ भी संतोष नहीं दे पाती। हर दसवें दिन जिन्न यहां आता है और मेरे साथ रात बिताता है। उसका विवाह पहले तो उसी की जाति की एक औरत से हो चुका है और वह अपनी औरत के भय से मेरे पास इससे अधिक नहीं रह पाता। दस दिन के अंदर यदि किसी दिन मैं उसे बुलाना चाहूं तो उसका भी प्रबंध उसने कर दिया है। यदि मैं यह इधर रखा हुआ जादू का यंत्र छू दूं तो उसे खबर हो जाती है और वह आ जाता है। औरत ने आगे कहा, उस जिन्न को यहां से गए चार दिन हो गए हैं। वह छह दिन बाद फिर यहां आएगा। यदि तुम्हें यहां की सुख सुविधाएं और मेरा साथ पसंद है तो पांच दिनों तक यहां आराम से रह सकते हो। मैं तुम्हारा हर प्रकार से आदर सत्कार करूंगी और तुम्हें सुख पहुंचाऊंगी। मैं उसकी बातें सुनकर बड़ा खुश हुआ। मुझे इसमें क्या आपत्ति हो सकती थी कि ऐसी सुंदरी के साथ रहूं। मैंने बड़ी खुशता से यह बात स्वीकार कर ली। वह मुझे एक स्नानागार तक ले गई। मैंने अंदर जाकर अच्छी तरह स्नान किया और बाहर निकला। वह मेरे पहनने के लिए जरी के वस्त्र ले आई। मैंने वह शाही पोशाक पहनी तो वह मुझे देखकर मुझ पर और भी कृपालु हो गई। फिर एक सजे हुए दालान में उसने मुझे एक सुनहरे कमख्वाब की मसनत पर बिठाया। फिर वह नाना प्रकार के लजीज व्यंजन लाई और हम दोनों ने साथ बैठकर खाना किया। दिन भर हम लोग इधर उधर की बातें करते रहे। रात के खाना के बाद उसने अपने साथ मुझे सुलाया। सुबह होने पर उसने और भी लजीज व्यंजन बनाए और मेरे विशेष सत्कार के लिए पुरानी शराब की बोतलें ले आई। मैं बहुत सी शराब पीकर मदमस्त हो गया। मैंने उससे कहा, प्रिय, तुम पच्चीस वर्षों से इस मकान में जिसे कब्र कहना चाहिए बंद हो। यह बात ठीक नहीं है। तुम मेरे साथ यहां से निकल चलो और बाहर की ताजा हवा खाओ। इस दिखावे के ऐश आराम को छोड़ो, क्योंकि यह जादू से अधिक कुछ नहीं है। तुम मेरे साथ चलो। वह सुंदरी बोली, ऐसी बातें जिह्वा पर भी न लाना। तुम जिसे सूर्य का प्रकाश कहते हो वह मैं भूल चुकी हूं। मुझे यहीं रहने की आदत पड़ गई है, मुझे यहीं रहने दो। एक दिन छोड़कर जबकि वह जिन्न यहां आता है, तुम बाकी नौ दिन यहां आराम से रह सकते हो। मुझे नशा चढ़ गया था। मैंने कहा, तुम उस जिन्न से इतना क्यों डरती हो? मैं तुम्हारे लिए अपनी जान भी दे सकता हूं। मैं इस जादू के यंत्र को मैं उसकी जादुई लिखावट के तोड़ फोड़ कर बराबर कर दूंगा। अपने जिन्न को आने दो, मैं भी तो देखूं उसमें कितनी ताकत है। मैंने निश्चय कर लिया है कि संसार के सारे जिन्नों का आखिर कर दूंगा और सबसे पहले इसी जिन्न को मारूंगा जिसने तुम्हें कैद कर रखा है। वह औरत भली तरह जानती थी कि मेरी मूर्खता का क्या फल होगा। उसने मुझे बहुत समझाया, हर तरह रोका, कस्में दी कि यंत्र को छुआ तो हम दोनों मारे जाएंगे, क्योंकि उस जिन्न की शक्ति को मैं जानती हूं, तुम नहीं जानते।
मैं नशे में धुत था, इसीलिए मैंने उसकी चेतावनी को अनसुना कर दिया और ठोकर मारकर जादू के यंत्र को तोड़ डाला। यकायक ही सारा मकान कांपने लगा और एक महाभयानक शब्द हुआ। सारी रोशनियां बुझ गईं और अंधकार छा गया, जिसमें रह रहकर बिजली चमकने लगती थी। यह हाल देखकर मेरा नशा हिरन हो गया। मैंने सोचा कि वास्तव में मुझसे भयानक भूल हो गई। मैंने अब उस सुंदरी से पूछा कि क्या करना चाहिए। उसने कहा कि मुझे अपने प्राण जाने का भय नहीं, मैं तो वैसे ही दुखी थी। तुम्हारी जान को जरूर खतरा है और इसी से मैं अत्यंत व्याकुल हूं। तुमने खुद ही अपनी जान के लिए यह आफत मोल ली। अब यहां से तुरंत भागकर जान बचाओ। यह सुनकर मैं ऐसा बेतहाशा भागा कि अपनी कुल्हाड़ी और रस्सा भी वहीं भूल गया और गिरते पड़ते उस सीढ़ी तक आया जिससे उतरकर उस मकान में गया था। इतने में वह जिन्न भी अत्यंत क्रुद्ध होकर वहां आ पहुंचा और गरज कर औरत से पूछने लगा कि तूने मुझे क्यों बुलाया है। वह डर के मारे पत्ते की तरह कांपने लगी और बोली, मैंने तुम्हें बुलाया नहीं है। मैंने इस बोतल से थोड़ी सी शराब पी ली थी। मुझ पर ऐसा नशा चढ़ा कि हाथ पांव काबू में न रहे। नशे की हालत में मैंने इस यंत्र पर पांव रख दिया जिससे यह टूट गया। जिन्न यह सुनकर और भी कुपित हुआ और बोला, तू झूठी, मक्कार और दुराचारिणी है। इस कुल्हाड़ी और रस्से को यहां कौन लाया है? औरत बोली, मैंने तो इन्हें अभी अभी देखा है। तुम भागते दौड़ते आए हो, इसीलिए तुम्हारे साथ लगी हुई यह चीजें आ गई होंगी। तुमने अपनी जल्दी में ध्यान न रखा होगा कि तुम्हारे पास कुल्हाड़ी और रस्सा भी है। इस पर जिन्न का क्रोध और भी बढ़ा। उसने औरत को भूमि पर पटक दिया और उसे निर्दयता से पीटने लगा और साथ में गालियां भी देने लगा। औरत तड़पने और रोने चिल्लाने लगी। उसका करुण क्रंदन मुझसे नहीं सुना जाता था, लेकिन मैं कुछ कर भी नहीं सकता था। मैंने औरत के दिए वस्त्र उतारे और वहीं फटे पुराने लकड़हारों के वस्त्र पहन लिए जिन्हें पहनकर मैं पिछले दिन आया था। फिर मैं सीढ़ी से चढ़कर ऊपर आ गया। मैं अपने का बराबर कोसता जा रहा था कि मेरी मूर्खता और जिद्दीपन के कारण उसे बेचारी औरत पर ऐसा अत्याचार हो रहा है। बाहर आकर मैंने फिर सीढ़ी के मुंह पर लोहे का दरवाजा रखा और उस पर मिट्टी डालकर उसे छुपा दिया। फिर मैंने पिछले दिन की जमा की हुई लकड़ियां किसी तरह बांधी और शहर में आकर लकड़ी का गट्ठा बेच दिया। फिर भी मैं बराबर सोच रहा था कि न जाने उस सुंदर औरत पर क्या बीत रही होगी। लकड़ी बेचकर जब मैं अपने निवास स्थान पर आया तो लिपिक मुझे देखकर अत्यंत खुश हुआ। उसने कहा कि तुम कल नहीं आए तो मुझे बड़ी चिंता हो गई थी। मैंने सोचा कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि यहां के बादशाह को तुम्हारे यहां पर रहने की बात मालूम हो गई हो और उसने तुम्हें पकड़वा मंगाया हो। भगवान का लाख लाख धन्यवाद है कि तुम सकुशल वापस गए हो। मैंने उसकी बातों पर उसे दिल से धन्यवाद दिया, लेकिन यह न बताया कि कल मेरे साथ क्या बीती थी। मैं अपने कमरे में चला गया और फिर उसी शोक में निमग्न हो गया कि मैंने अपने दुराग्रह से अपनी उपकारिणी औरत को कैसा दुख पहुंचाया, और अगर मैं वह यंत्र न तोड़ डालता तो उस राजकुमारी पर भी दुख न पड़ता और मैं पांच दिन बड़े सुख से रहता।
मैं यह सोच ही रहा था कि लिपिक मेरे पास आकर कहने लगा कि एक बूढ़ा एक कुल्हाड़ी और रस्सा लेकर आया है और कहता है कि तुम शायद इन्हें जंगल में भूल आए थे, लेकिन वह इन चीजों को तभी वापस करेगा जब तुम बाहर चलकर उसे इनकी पहचान बताओगे। यह सुनकर मेरा चेहरा पीला पड़ गया और मैं भय के कारण सिर से पांव तक थर-थर कांपने लगा। लिपिक ने मुझसे पूछा, यह तुम्हें क्या हो रहा है? मैं अभी उसे उत्तर भी नहीं दे सका था कि कमरे की धरती फट गई और बूढ़ा जिन्न मेरे बाहर आने की राह न देखकर कुल्हाड़ी और रस्सी लिए वहीं आ गया। उसने मुझसे कहा, तू जानता है मैं कौन हूं? मैं ऐसा वैसा जिन्न नहीं हूं, स्वयं इबलीस शैतान का दौहित्र हूं। तू जानता है कि इबलीस सारे जिन्हों और दैत्यों का सरताज है। बोल, यह कुल्हाड़ी और यह रस्सा तेरे है या नहीं? मैं उसे देखकर ऐसा भयभीत हुआ कि मेरी वाक शक्ति ही खत्म सी हो गई और मैं अचेत होकर गिरने लगा। जिन्न ने मेरे होश में आने की प्रतीक्षा नहीं की। वह मुझे कमर से पकड़कर ले उड़ा और दो क्षण में ही मैं इतने ऊंचे पर्वत पर ले जाकर रख दिया जिस पर चढ़ने में महीनों लगते। फिर उसने पहाड़ की चोटी पर पांव पटका, इससे धरती फट गई। जिन्न मुझे लेकर उस गड्ढे में उतर गया और पलक झपकते ही मुझे उठाए हुए उस मकान में आ गया जहां मैंने राजकुमारी के साथ पिछला दिन बिताया था। यह देखकर मेरे दुख का पारावार न रहा कि राजकुमारी अब भी जमीन पर पड़ी तड़प रही थी और अधमरी सी हालत में चीख पुकार कर रही थी। उस जिन्न ने कहा, देख, यह कुलटा तुझ पर मोहित है। औरत ने मुझ पर सरसरी निगाह डालकर कहा कि मैं इसे बिल्कुल नहीं जानती, इससे पहले मैंने कभी इसे देखा ही नहीं। जिन्न बोला, तू झूठी है जो कहती है इसे कभी नहीं देखा, इसी आदमी के कारण तेरी जान जाएगी। औरत ने कहा कि तुम किसी न किसी बहाने से इसे मार डालना चाहते हो, इसी से मुझसे झूठ कहलवा रहे हो। जिन्न ने कहा कि अगर तू वास्तव में इससे अपरिचित है तो तलवार उठा और इसका सिर काट दे। राजकुमारी ने कहा, मुझसे तलवार कहां उठेगी? इसके अतिरिक्त यह कैसे हो सकता है कि मैं किसी निर्दोष व्यक्ति के प्राण लूं? जिन्ह ने कहा कि ऐसी हालत में भी तू इसे मारने से इनकार करती है, इसी बात से तेरा पापाचार सिद्ध हो जाता है। फिर जिन्ह ने मुझसे पूछा कि तू इस औरत को जानता है या नहीं। मैंने जी में सोचा कि राजकुमारी औरत होकर भी इतना साहस दिखा रही है, मैं मर्द होकर यदि इसका राज खोलूं तो इससे अधिक अशोभनीय क्या होगा। इसलिए मैंने भी कहा कि मैंने इससे पहले इस औरत को कभी नहीं देखा है। जिन्न बोला, अगर तू सच कहता है तो उठा तलवार और काट दे इसका सिर। मैं मन में सोचने लगा कि यह तो अत्यंत अनुचित बात होगी कि उस औरत को जो मेरे कारण इस दुख में पड़ी थी अपने हाथ से मारूं। औरत ने मुझसे संकेत से कहा कि तुम सोच विचार न करो, मेरी जान बचने ही की नहीं है, तुम अपने हाथ से मुझे मार डालो और इस प्रकार अपनी जान बचाओ, मुझे इसी में संतोष मिलेगा। लेकिन मैं ऐसा न कर सका। मैं दो पग पीछे हट गया और तलवार हाथ से फेंक कर जिन्न से बोला, तुमने मुझे बिल्कुल कायर आदमी समझ लिया है कि तुम्हारे कहने भर से किसी अपरिचिता को मार डालूं। फिर इस सुंदरी की तो तुमने वैसे ही दुर्दशा कर रखी है। मैं इस पर क्या हाथ उठाऊं? तुम्हें अधिकार है कि जो चाहो वह करो, लेकिन इस प्रकार का काम मुझसे न होगा। जिन्ह ने कहा, तुम दोनों ही मेरे क्रोध को निरंतर बढ़ा रहे हो। तुम शायद यह नहीं जानते कि मुझमें कितनी शक्ति है। यह कहकर उस बेरहम ने औरत के दोनों हाथ काट डाले। वह अधमरी तो पहले ही से हो रही थी, यह चोट खाकर तुरंत मर गई। मैं यह देखकर मूर्छित हो गया। कुछ होश आया तो मैंने जिन्न से कहा कि अब तुम मुझे भी मार डालो और अपना क्रोध शांत करो। जिन्न ने कहा, हम लोगों का नियम है कि जब किसी को व्यभिचार का दोषी पाते हैं तो उसका वध कर देते हैं। तुम पर मुझे व्यभिचार का संदेह भर है, इसलिए तुझे मारूंगा नहीं, लेकिन मानव नहीं रहने दूंगा। अब तू कुत्ता, गधा, सुअर या जो भी पशु पक्षी बनना चाहे बता दे, मैं तुझे वही बना दूंगा। मैंने उसका क्रोध कुछ कम देखा तो बोला, जिन्हों के सरताज, मेरी प्रार्थना है कि एक भले आदमी ने अपने बुरा करने वाले के साथ जैसे एहसान किया था, वैसे ही तू मुझे माफ कर दे और मुझे आदमी ही रहने दे। जिन्न ने कहा, यह भले आदमी का क्या किस्सा है? मैंने बताना शुरू किया। इस वीडियो में कहानी यहीं तक। आगे के लिए आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में। ऐसे ही और भी ढेरों मजेदार कहानियां, हैरान कर देने वाले किस्से, अनसुलझी घटनाएं, रहस्य और जानकारियों के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिए और शेयर कीजिए। नोटिफिकेशन के लिए राइट साइड जो नीचे बेल आइकन है, इसको दबा दें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।